जानकारी दे रहे हैं। एक सौ उन्नीस RAS अधिकारियों के तबादले किए गए हैं। कार्मिक विभाग ने आदेश जारी किए। सिलसिलेवार नाम सामने आ चुके हैं। लिस्ट फर्स्ट इंडिया आप तक पहुंचा चुका है। RAS मूलचंद को रजिस्ट्रार राजस्थान के तौर पर लगाया गया है। विश्वविद्यालय जयपुर में RAS अजीत सिंह राजावत को अति आयुक्त सीजी आईजीएनपी बीकानेर लगाया गया है। RAS ब्रजेश कुमार चांदोलिया को महाप्रबंधक Ganganagar sugar mix limited Jaipur में लगाया गया है। नई जिम्मेदारी निभाते हुए नजर आएंगे। लिस्ट आपको दिखा रहे हैं, नाम यहां पर सामने है और कार्मिक विभाग ने इसे लेकर आदेश जारी कर दिए हैं। नरेश जी ब्यूरो चीफ हमारे साथ लगातार बने हुए हैं, उनका रुख करेंगे। नरेश जी, जाहिर सी बात है क्योंकि ज्यादातर रिक्त पद थे लेकिन बहुत लंबे समय से थे और अब चुनाव आ रहा है नजदीक, उससे पहले जब लिस्ट जारी होती है, तबादले होते हैं, खाली जगह भरी जाती है, तो फिर सियासत से जोड़कर भी देखना लाजमी हो जाता है, बेहद महत्वपूर्ण हो जाता है। पूरी डिटेल आपसे लेना चाहेंगे। ब्यूरो चीफ नरेश जी से पूरी जानकारी हम लेंगे, लेकिन तब तक ये लिस्ट देखिए, नाम देखिए, आप तक पहुंचा रहे हैं। टोटल एक सौ उन्नीस RAS है जिन अधिकारियों के तबादले किए गए हैं। अपनी महत्वपूर्ण जिम्मेदारी अब नई जगह पर, नई कुर्सी पर निभाते हुए नजर आएंगे, क्योंकि ये वक्त बेहद कम है, क्योंकि चुनाव आने वाले हैं। चुनावों से पहले एक नई जिम्मेदारी है, फिर नए जिले भी बने हैं, नए जिलों में भी आ, पद लगाए गए हैं और थोड़ा सा फेरबदल किया गया है। इससे अलावा पहले भी लिस्ट जारी की गई थी, उसमें भी संशोधन किया गया है और अब जो लिस्ट आई है, जो पहले कमियां रह गई थी उसे पूरा कर दिया गया, जो खाली पद थे उनको भरा गया है। हालांकि अब बहुत ज्यादा खाली पद नहीं रह गए हैं, आने वाले समय में चंद खाली पद है जिन्हें भरा जाएगा, यानी कि इकतीस अगस्त से पहले पहले एक और लिस्ट, ये उम्मीद है कि सामने आ सकती है और नए नाम सामने आ सकते हैं कार्मिक विभाग द्वारा और एक लिस्ट जारी हो सकती है। लेकिन फिलहाल लगभग पूरे RAS एक सौ उन्नीस जिनके तबादले किए गए हैं, ये लिस्ट जारी हुई और तबादलों के तहत इन अधिकारियों को नई जिम्मेदारी नई जगह पर सौंपी गई है। RAS परशुराम धानका की बात करें तो अब भरतपुर में अति संभागीय आयुक्त के तौर पर नजर आएंगे। RAS डॉक्टर वृद्धि चंद गर्ग की बात करें तो बांसवाड़ा में सीईओ के पद पर नजर आएंगे। RAS महावीर खराड़ी जो कि उदयपुर में अति संभागीय आयुक्त के तौर पर जिम्मेदारी निभाते नजर आएंगे। RAS कैलाश नारायण मीणा संयुक्त शासन सचिव कृषि एवं पंचायती राज जयपुर में। RAS सुनील भाटी आयुक्त मुद्रण एवं लेखन सामग्री विभाग राजधानी में। RAS छोगाराम देवासी अति आयुक्त योजना एवं नीति आबकारी विभाग में उदयपुर में जिम्मेदारी निभाएंगे। वहीं RAS ओम प्रकाश बिश्नोई का नाम भी है। इसके अलावा अन्य नामों में अगर देखा जाए तो महिला RAS विनीता सिंह भी है, प्रशासनिक अधिकारी राजस्थान राज्य प्रदूषण नियंत्रण मंडल में यानी कि राजधानी जयपुर में ही जिम्मेदारी निभाएंगे। फिर RAS भगवत भगवंत सिंह जिनमें जयपुर विद्युत वितरण निगम में सचिव के तौर पर जिम्मेदारी निभाएंगे। आर एस गोविंद सिंह राणावत उदयपुर में कार्यकारी निदेशक खान एवं खनिज विभाग लिमिटेड में अपनी जिम्मेदारी निभाते हुए नजर आएंगे। डॉक्टर ऋतुराज हमारे साथ लगातार बने हुए हैं इस खबर पर, उनसे और ज्यादा अपडेट ले लेते हैं। ऋतुराज जी, वैसे तो आप पूरी डिटेल दे चुके हैं, लेकिन एक बार फिर से आपसे अपडेट लेना चाहेंगे, क्योंकि अब जब लिस्ट जारी हो गई है, नाम फर्स्ट इंडिया ने सबसे पहले बता दिए हैं, तो हलचल भी शुरू हो गई होगी, क्योंकि जाहिर सी बात है चुनाव आने वाले हैं।
देखिए पूनम, जो महत्वपूर्ण तबादले हुए हैं वो हुए हैं नगर निगमों, शहरी विकास की संस्थाओं, जिला आबकारी और रसद अधिकारियों जैसे अहम पदों को या तो भरा गया है या उनमें बदलाव किए गए हैं। पहले भी इस बारे में चर्चा की जा चुकी है कि जो जिला परिषद में जो सी ई ओ के पद हैं, वी वी के जो रजिस्ट्रार के पद हैं और जो विभागों के जो अहम पदों पर जिन पर पोस्टिंग आर एस की अहम मानी जाती है, उन पदों पर फेरबदल हुआ है। के साथ ही जो अहम पद अगर हम बात करें तो इसमें रजिस्ट्रार आरयू का रिक्त पद पर मूलचंद को यहाँ पर लगाया गया है। करीब करीब एक महीने से ये पद नहीं था और पूर्व में ऐसा कहा गया था कि जब छात्र संघ चुनाव आ रहे हैं, हालांकि अब छात्र संघ चुनाव नहीं होंगे, लेकिन एडमिशन की प्रक्रिया जोरों पर है। इसके साथ ही कुछ प्रवेश परीक्षाएं और अन्य का काम भी जारी है, तो उसमें रजिस्ट्रार का नहीं होना एक बड़ी रिक्ति मानी जा रही थी और गंभीर विषय माना जा रहा था, अब उसको भरा गया है।
हम्म
गंगानगर शुगर मिल्स जी एम का जो रिक्त पद था, ब्रजेश चांदोलिया को इसमें लगाया गया है। हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं कि अभी तक सरकार ने, अगर हम इस पूरी सूची में देखें तो करीब आधा ऐसे पद हैं जहाँ रिक्त पदों पर पोस्टिंग हुई है। तो अभी तक जो सरकार मतलब प्रशासकीय व्यवस्था कहीं ना कहीं प्रभावित हो रही थी। इक्यावन अगर रिक्त पदों को भरा गया है इसमें, तो निश्चित रूप से ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि प्रशासकीय व्यवस्था में कई बार कितनी बड़ी खामी छूट जाती है। महाराणा प्रताप कृषि विश्वविद्यालय उदयपुर रजिस्ट्रार के पद पर बंशीधर कुमावत को लगाया है, तो वहीं भरतपुर में अतिरिक्त संभागीय आयुक्त परशुराम धानका को लगाया गया है। इसी तरह से अगर हम जिला परिषद सी ई ओ बांसवाड़ा के पद पर बात करें तो वो वृद्धिचंद गर्ग को लगाया गया, अतिरिक्त संभागीय आयुक्त उदयपुर के पद पर महावीर खराड़ी को लगाया, संयुक्त सचिव कृषि के पद पर कैलाश नारायण मीणा को। तो यहाँ ये देखा जा सकता है कि जो विभागों में भी कई पद रिक्त थे उनको भी भरने की यहाँ पे कोशिश की गई है। जो आर एस के अहम पद होते हैं, जो विभागों में जो कार्य संचालन मुख्य रूप से कर, किया जाता है, वो आर एस के इन पदों के द्वारा ही किया जाता है। तो अतिरिक्त संभागीय आयुक्त बीकानेर का जो पद था उसमें ओम प्रकाश बिश्नोई को लगाया गया है।
जी
इसी तरह से जो क्रीड़ा परिषद सचिव, जो जैसा कि सब जानते हैं कि शहरी और ग्रामीण ओलंपिक जारी हैं, तो उसमें क्रीड़ा परिषद सचिव का जो पद था वह नहीं रिक्त था और उसमें सोहनराम चौधरी को यहाँ पर लगाया गया है।
हम्म
तो और अन्य पदों की बात करें तो उपायुक्त नगर निगम उदयपुर के पद पर सुधांशु सिंह अपनी जिम्मेदारी निभाएंगे। अतिरिक्त संभागीय आयुक्त जोधपुर के रिक्त पद पर ओम प्रकाश बिश्नोई प्रथम अपनी जिम्मेदारी संभालेंगे। जे डी ए जयपुर उपायुक्त के रिक्त पद पर यहाँ पर संतोष करोड़ को लगाया है। यह अहम पोस्टिंग मानी जा सकती है क्योंकि जे डी ए का काम जो रहता है वो अहम रहता है। जे डी ए जयपुर के पद पर इन्हें लगाया गया है। इसी तरह से अब डी एस ओ जयपुर के पद पर राधेश्याम डेलू जिम्मेदारी निभाएंगे। यह बेहद महत्वपूर्ण बदलाव यहाँ पर देख सकते हैं। उसी तरह से जिला आबकारी अधिकारी जयपुर ग्रामीण अलवर का जो पद था उसमें प्रवीण कुमार अग्रवाल को लगाया और हेरिटेज निगम जयपुर उपायुक्त के रिक्त पद पर करतार सिंह को भूमिका दी गई है। तो R S M M L Udaipur वरिष्ठ प्रबंधक का रिक्त पद था काफी समय से, उन्हें सुरेश कुमार खटेक को इस पद पर लगाया और डी एस ओ बीकानेर लगाया गया है सुभाष कुमार को। तो ये तमाम जो अहम पद थे इन्हें यहाँ तो भरने की या इधर उधर करने की कोशिश की है। इसी कड़ी में वाणिज्यिक कर अधिकारी जयपुर द्वितीय उपायुक्त का रिक्त पद भी आता है जिसमें महेश चंद मान को लगाया गया है और अतिरिक्त आयुक्त नगर निगम कोटा उत्तर के रिक्त पद पर दिवांशु शर्मा को लगाया गया है। इसी तरह से राजकॉम्प इन्फो सर्विसेज लिमिटेड का जी एम का जो रिक्त पद था, यह भी देखने वाली बात है क्योंकि तमाम जो टेंडर और सेवाएं जो ली जाती हैं सॉफ्टवेयर आदि से जुड़ी हुई I T का अहम महत्वपूर्ण पद है, उसमें अब ये रिक्त पद पर अर्शदीप बरार को यहाँ पर लगाया गया है।
जी
कोटा दक्षिण नगर निगम उपायुक्त के पद पर जवाहरलाल जैन को लगाया और इसी तरह कोटा उत्तर नगर निगम उपायुक्त के पद पर कार्तिकेय मीणा को, सहायक कलेक्टर जयपुर ग्रामीण बस्ती के रिक्त पद पर कनक जैन को और सहायक कलेक्टर मुख्यालय कोटा के रिक्त पद पर सूचना कुमारी को लगाया गया है। तो ये तमाम पदों को यहाँ पर भरने की कोशिश की है। इसके साथ ही एक महत्वपूर्ण नियुक्ति जो कर्मचारी चयन आयोग में हुआ है, बोर्ड में जो अध्यक्ष जो बनाया गया है वो महत्वपूर्ण नियुक्ति यहाँ पर हुई है। और पहली बार हम देख सकते हैं कि मेजर जनरल आलोक राज, मतलब सेना के बैकग्राउंड के व्यक्ति को ये जिम्मेदारी देकर एक मैसेज दिया गया है कि भर्ती कराने के लिए, जो बकाया भर्ती कराने के लिए आ, कितनी सतर्क है सरकार। और इस सरकार ने एक तरह से प्रतिबद्धता दिखाई है कि जो डेढ़ माह के कम समय में जल्द से जल्द भर्ती प्रक्रिया कैसे पूरी हो, इसके लिए एक सैन्य बैकग्राउंड के अधिकारी को यहाँ पर जिम्मेदारी दी गई है और <clears throat> ये बेहद महत्वपूर्ण जिम्मेदारी।
हम्म
और इसमें हम कह सकते हैं कि जून उन्नीस सौ तिरासी में सिख लाइट इन्फेंट्री की पहली बटालियन में इनको कमीशन दिया गया था आलोक राज को, और यू एन सैन्य पर्यवेक्षक के रूप में अंगोला में विदेशी मिशन के साथ इन्होंने काम किया था। तो भारतीय सेना में सैंतीस साल से ज्यादा समय गुजारने के बाद अब आलोक राज को ये जिम्मेदारी दी गई है।
जी जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया विस्तार से जानकारी देने के लिए ऋतुराज जी।